और आपने मुसल्मानों का जब जिक्र किया तो घुस पैठिया ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला इसकी क्या ज़रूत आन पर हैं मैं हरान हूं जी यह किसे ने आपको कहा कि जब बढ़ जारा है बच्चों की बात होती तो सिर्फ मुसल्मान का नाम जोड़ देते हैं तो हम मुसल्मान के साथ अन्या करते हैं हमारी हां गरीब परिवारों में भी यहाल है जी उनके बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हैं किसी भी समाज के हो गरीब ही जहां है वहां बच्चे भी ज्यादा है तो आप कह रहे हैं मुसल्मान अलग था ज्यादा बच्चा पैदा करो तो कि इसक्षाय मुसल्मान आपको वोट देगा I suppose मैं माता हूं मेरे देश के लोकम उप्ए है पूंहेंगे है मैं जिस दिन हिंदु-मुसल्मान करूँ गारा उथ दिन में सारवाजनिक जीवन में रहने योगर नहीं रहाँ और मैं में हिंदु मुसल्मान नहीं करूँगा यह मेरा संकल्प है अगर मैं घर देता हूं मैं सेचुरिशन की बात करता हूं 100% डिलिवरी इसका मतलब हुआ काव में मानों 200 घर है कौन समाज है कौन जाती है कौन धर्मे नो उन 200 घर में अगर 60 लाभारती है उन 60 लाग लोकों को मिल ना चाहिए और जब मैं 100% सेचुरिशन का मतलब होता है वो सच्चा सामाजिक न्याय है वो सच्चा सेकुलरिजम है जब आप उसमें करूप्शन की भी संभावना नहीं रहते हैं कि अगले मंडे को मिला ना अगले मंडे को मेरा नमर लग जाएगा मुसल्मान ये बात कहते ह हैं उनके घर पर सड़क आई हैं विजली ऑई है उनके घर पर सिलेंडर आया है शकीला और शकुन तला में किसी तरह कई पहली बात है कि मैं मानता हूं कि काशी में घाट और काशी की पहचार है लेकिन उसमें अधुनिकता होनी चाहिए और उसमें से मुझे एक नमो घाट बनाने का विचार आया और इन देनों शाम को बहुत बड़ी मात्रा में है लोग यहां आते हैं तो ऊवर पुरान और इसको जोड़कर के देखते हैं और मैंने यह बचा के रखा है और मैंने इसको आधिरीन भी दिया है और लगातर लगातरemie ईकल आते हैं नवा गंग ना मोगी आए अच्छा यह बताईए मेरे दो पुए आखरी सवाल है पहला तो यह कहा जाता है कि 400 अगर मोधी ले आएगा तो फिर विपक्ष क्या गरेगा विपक्ष एक मजबूत स्तिती में होगा तभी तो लोकतंत्र चल पाएगा आप क्यों चाहते हैं कि सब आप ही के पास आजा है मैं चाहता हूं कि विपक्ष मजबूत बने हैं मैं इसी के लिए महनत कर रहा हूं लेकिन मजबूती का मतलब यह निए हाउस नचलने दे पुर्दंग करें अंडेमोकराटिक में में काम करें भारत का दुर्भाग है कि पिछले दस साथ यह लोग पूरी तरह विपक्ष के र नहीं है जो लोग विपक्ष में फेल गए वो शांसन में कैसे सफल हो सकते हैं और भारत में मजबूत लोगतंत्र की बहुत आवश्यक्ता है मजबूत विपक्ष की आवश्यक्ता है और इसलिए सरग्परवाने के अच्छा सुजाव दिया है और मैं उसका स्वागत करता कि सभी छोटी पार्टियों ने काफेस में मर्ज करते हैं काम्ग्रेस में मर्ज करना नहीं करना कहां करना वहो मेरा बशुष नहीं है इसका आर्थ में निकालता हूं अगर यह मर्ज हो हो जाएगा हम मानने विपक्ष बनेंगे दूसरा आपको आफसरे होगा मैंने कानून में परिवर्तन किया हमारे यहां बहुत सी योजना ऐसी है बहुत सी कमीटी ऐसी है जिसमें लीडर ऑफ अपोजिशन बैठ सकता है और बड़ी महत्वफुन लेड़े होते तो मैंने कानू कोनी परिवर्तन किया कि लीडर ऑफ आविशन है नहीं को कि 2014 से निस तोंके बास सिटे नहीं थी मैंने का लार्जेस पार्टी का लीडर उसको बिठा को मैं इतना डेमोक्रेट हूं वहन्ना मैं नहीं बिठा था मुझे कोई ज़रूत नहीं थी देगी फिर भी मैंने किया है मुझे पता है वक्त की कमी है लेकिन पिछली बार जब मैंने आपका इंटरव्यू लिया था और बहुत से लोग हैं जोनों ने इस सवाल पर बहुत खिल्लिया उड़ाई थी लेकिन वो सवाल मैंने इसलिए पूछा था कि खेत में गन्ना कात्रे एक औरत में मुझसे ये कह मुझा था और आज फिर मैं वो सवालमाप से प्चली फांसाल पेली अरा कि मैंने आपसे कहा था थकते कुझ नहीं कि आज साल बीज जाने के बाद आप ज्याधा अपने कि जादा आप काम कर रह है आप वाकी थकते क्यों नहीं पहले जब तक माँ जिन्दा थी मुझे लगता था कि साइट बायोलोजी के लिए मुझे जन्म दिया गया है माँ के जाने के बाद इन सारे अनुफ़ों को मैं जोड़ करके देखता हूँ तो मैं कन्विन्स हो चुका हूँ गलत हो सकता हूँ जालो अलेप्टिस लोग तो मेरे दज्जियां उड़ा देंगे मेरे बाल नोच लेंगे मैं कन्विन्स हो चुका हूँ कि परमात्मा ने मुझे भेजा है यह उर्जा बाइयोलर्जिकल सरीर से नहीं मिली है यह उर्जा इश्वर ने मुझे कुछ काम लेना है इसलिए मुझे विधा भी दी है इसलिए मुझे सामर्थ भी दिया है उसलिए मुझे नेक दिली भी दिये है और प्रेरना भी वही दे रहा है पुर्शाद करने का सामर्थ भी दे रहा है और मैं कुछ नहीं हूँ एक इंस्टूमेंट हूँ जो इश्वर ने मेरे रूप में मुझे मुझे से लिए न ताहिक किया है और इसलिए मैं जब भी कुछ करता हूँ तो मैं मानता हूँ शायद इश्वर मुझे करवाना चाहता है क्या परनाम होगा चींटा छोड़ो मैं सिर्फ इस वर को समर्पित हूँ दूसरा लेकिन उस इ जारी हो मैं भी भक्त हूँ तो मैंने 140 करोर देश्वासियों को इश्वर का रूप मान करके चलता हूँ वही मेरे भगवान है आप भगवान के बीच में है और भगवान आपके साथ है माँ आप में समाई हुई है आपको कूप सारी शुपकामनाइं बहुत दन्वास चार प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी जिन्होंने खुलकर हर मुद्दे पर बात की है मुसल्मानों से लेकर विकास से लेकर विरासत से लेकर मा से लेकर भगवान तक हर एक बिंदू पर अपनी बात कही है देखते रहिए न्यूज 18 इंडिया बात कही है